यदि आप अगर सेकेंड हैंड laptop यानी पीसी यानी पर्सनल कंप्यूटर खरीदना चाहते हैं तो laptop खरीदने से पहले हमको कुछ वहाँ पर बेसिक इन्फॉर्मेशन जानना जरूरी होता है। जैसे फिजिकल रूप में तो आप ऊपर से देख ही लेते हैं कि या उसके आसपास के मतलब किस तरह से सिस्टम है, इसमें डैमेज तो नहीं है ना, तो ये तो, तो बाहरी वाला प्रॉब्लम जो फिजिकल वाला तो आप चेक कर लेते हैं। लेकिन लेकिन जब सॉफ्टवेयर का जो प्रॉब्लम होता है तो सॉफ्टवेयर का अंदर का जो रिपोर्ट होता है वो सब हम कैसे चेक कर पाएंगे, कितना एस एस डी है, कैसे एस एस डी वर्क कर रहा है, कौन सा कंपनी का सिस्टम है, कौन सा जनरेशन है, कौन सा मतलब गेमिंग laptop है या नॉर्मल laptop है या बेसिक laptop है, तो उस तरह का laptop को हम कैसे चेक कर पाएंगे किस तरह का है ये, ठीक है। तो इन सभी का मैं सारा प्रोसेस दिखाऊंगा कि, कि कौन कौन सा आपको चेकअप करके पहले लेना चाहिए। आप अगर सिस्टम अगर सेकेंड हैंड खरीदने जाते हैं तो सेकेंड हैंड सिस्टम खरीदने से पहले आपको क्या क्या जांच करना जरूरी होता है, तो इन सभी का मैं पूरा प्रोसेस दिखाऊंगा। वीडियो अच्छा लगे तो लाइक कर दीजिएगा, चैनल पर पहली बार आए हुए तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। मन में कहीं भी सवाल आएगा तो एक बार कमेंट करके पूछ लीजिएगा। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं।
सबसे पहले हमें प्रोसेसर को जानना ज़रूरी होता है। अगर मान लीजिए कोई अगर सिस्टम बाई करते हैं, ठीक है, तो जैसा आपका प्रोसेसर होगा वैसा आपका वर्क चलेगा, आपका सिस्टम चलेगा। मतलब यानी कहने का मतलब कि अगर आप आपका अगर प्रोसेसर अगर अच्छा खासा है, ठीक है, तो आपका सिस्टम जो है आपको बिल्कुल स्मूथली बिल्कुल मस्त चलेगी, ठीक है। तो उसको चेक करने के लिए पहले आपको क्या करना होगा, यहाँ पर स्टार्ट मेन्यू पर आना होगा, ठीक है। यहाँ पर सर्च करना होगा सिस्टम इंफॉर्मेशन, सिस्टम इंफॉर्मेशन ये वाला, ठीक है। इस पर क्लिक कर लीजिएगा। क्लिक करते ही आपको यहाँ पर सारा इसका प्रॉब्लम है, जो जो इसका जो जितना भी इंफॉर्मेशन है सिस्टम का, ये आपको देखने को मिल जाएगा यहाँ पर, ठीक है। जैसे कि यहाँ आपको देख रहे हैं, जैसे यहाँ पर नेम और यहाँ पर वर्जन नेम, यहाँ पर आपको लिख रहा है सिस्टम नेम लिखा हुआ है और मैन्युफैक्चरिंग और मॉडल नंबर यहाँ देखने को मिल जाएगा। ओके, सिस्टम कौन सा टाइप का है, कितना बिट का है आपको दिखेगा, ठीक है। प्रोसेसर कैसा है यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा, ठीक है ना। यहाँ पर नीचे आइएगा, यहाँ पर फिजिकल मेमोरी कितना है और अवेलेबल फिजिकल मेमोरी कितना है और टोटल वर्चुअल मेमोरी कितना है यहाँ पर आपको देखने को मिल जाएंगे, ठीक है, जो इस तरह से आपको देखने को मिल रहा है। ओके, तो थोड़ा सा और स्क्रॉल करेंगे। यहाँ पर देखिए जो मेन होता है यहाँ पर ना प्रोसेसर, इंटेल है, जो प्रोसेसर को कैसे रीड करना होता है, तो प्रोसेसर रीड करने के लिए यहाँ पर लिखा है, देखिए यहाँ पर आई सेवन है, ठीक है, तो यहाँ पर फोर सिक्स डबल जीरो, यहाँ पर यू होता है। देखिए इसका भी काफ़ी ज़्यादा वैल्यू होता है यू का ही, और काफ़ी ज़्यादा इससे ही पता चल पाता है कि आपका सिस्टम किस तरह से चलने वाले हैं, ठीक है। अगर you type का अगर आपका सिस्टम है ना, तो ये समझिए कि आपको बेसिक इंफॉर्मेशन के लिए, यानी बेसिक आपको सिस्टम है नॉर्मली चलेगा, ठीक है। और अगर मान लीजिए आपका सिस्टम अगर यहाँ पर पी लिखा हुआ है तो बेसिक से थोड़ा सा यानी कि नॉर्मल से थोड़ा हाई, यानी थोड़ा सा और अच्छा, यानी जिसको बेटर बोल सकते हैं, ठीक है, इस गुड बेटर बेस्ट, ठीक है। तो उसी तरह से यहाँ पर अगर you quality में यू में है यहाँ पर, तो समझिए कि आपका सिस्टम गुड है, ठीक है।
अगर यहाँ पर सिस्टम में अगर पी लिखा हुआ है तो समझिए कि बेटर है। अगर यहाँ पर अगर सिस्टम में एच लिखा हुआ है तो समझिए कि आपका सिस्टम बेस्ट है। ओके, यानी गेमिंग में आपको एस चाहिए, यानी कि अगर गेमिंग करते हैं तो यहाँ पर एस होना चाहिए, ठीक है, एच एच होना चाहिए। अगर एच है तो आपका समझिए कि सिस्टम बिल्कुल मस्त है, ठीक है। तो पहला ये हो गया। चलिए अब दूसरा प्रोसेसर जानते हैं, दूसरा क्या है। अब चलते हैं दूसरे तरफ, यहाँ पर हार्ड डिस्क और एस एस डी में, ठीक है। तो हार्ड डिस्क वाला सिस्टम आपको बिल्कुल मैं यहाँ पर नहीं बोलूँगा कि हार्ड डिस्क का सिस्टम लीजिए। अब जो भी सिस्टम बाय कीजिए उसमें एस एस डी होना चाहिए, जैसे कि पाँच सौ बारह जी बी, दो सौ छप्पन जी बी इस तरह का अगर एस एस डी है, अगर जितना ज़्यादा एस एस डी होगा उतना ज़्यादा आपका laptop और फास्ट चलेगा। जैसे पाँच सौ बारह G B, one T B, two T B इस तरह से अगर है तो आपको काफ़ी ज़्यादा मस्त चलेगा सिस्टम। तो उसके लिए आपको चेक करने के लिए अगर मान लीजिए चेक करना है, ठीक है, कि एस एस डी कितना है हमें, ठीक है, या किस तरह का एस एस डी है, मतलब मेरा एस एस डी सही वर्क कर रहा है कि नहीं, तो उसके लिए आपको यहाँ से फिर से आना है और यहाँ पर आपको टाइप करना है सी एम डी, ठीक है, C M D C M D type कीजिएगा कमांड प्रमोट वाला में। तो यहाँ पर आइएगा, रन एज एडमिनिस्ट्रेशन लिखा हुआ है, इस पर क्लिक कीजिएगा। ओके, क्लिक करने के बाद यहाँ ओके कर लीजिएगा और ओके करने के बाद यहाँ पर यहाँ पर आपको रन एडमिनिस्ट्रेटर ओपन हो गया कमांड के लिए सिस्टम। तो यहाँ पर आपको टाइप करना होगा सी एच के, ओके, इस तरह से, ठीक है, C H K D S K इस तरह से टाइप कीजिएगा, एंटर कर दीजिएगा। ओके, एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको सिस्टम का सारा इन्फॉर्मेशन है जो ना यहाँ पर आपको पूरी तरह से हो जाएगा। यहाँ पर आपको हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। तो यहाँ पर पूरा आप चेक कर लीजिएगा, यहाँ पर पूरा आपको दिखाएगा आपको कैसे आपको दिखना है, ठीक है। इसके बाद होता है बैटरी चेकअप करना है। बैटरी आपका किस तरह का है, बैटरी आपका सही वर्क कर रहा है कि नहीं कर रहा है, और बैटरी आपका किस हालात में है। ओके, तो यहाँ पर चलिए आपको बैटरी चेकअप करके दिखाता हूँ कि बैटरी कैसे चेकअप करना है। तो बैटरी को चेकअप करने के लिए पहले हमको फिर से यहाँ पर स्टार्ट मेनू पर या तो सर्च बार में आइएगा और यहाँ पर आपको टाइप करना है C M D, okay, run administration, okay, yes. अब यहाँ पर आता है यहाँ पर इस तरह से, ठीक है। अब यहाँ पर आपको क्या करना है ना कि यहाँ पर आपको टाइप करना है, तो हमें आना होगा यहाँ पर और ये बड़ा कर लेते थोड़ा। यहाँ पर कमांड टाइप करने के बाद यहाँ पर लिखा battery C F G space hyphen hyphen, इसके बाद बैटरी रिपोर्ट, एंटर कर देना यहाँ से। ओके, एंटर करने के बाद यहाँ पर आपको लिख देता है कि आपको जो है ना बैटरी का जो लाइफ रिपोर्ट है सेव टू फाइल सी ड्राइव में विंडोज़ में जाना है और वहाँ पर बैटरी रिपोर्ट आपको एच टी एम एल में आपको सेव हो चुका है। तो सी ड्राइव ओपन करता हूँ, चलिए मैं ओपन कर लेता हूँ यहाँ से सी ड्राइव, और यहाँ से मैं अपना सी ड्राइव ओपन करता हूँ। और ओपन करने के बाद यहाँ पर यूज़र में आना है। यूज़र में आने के बाद एच पी में आइएगा, ठीक है, एच पी पर डबल क्लिक कीजिएगा। यहाँ पर लिखा बैटरी रिपोर्ट, ओके, इस पर डबल क्लिक कीजिएगा। डबल क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पर बैटरी का जो रिपोर्ट है ना, आपको सारा यहाँ पर इन्फॉर्मेशन देखने को मिल जाता है। जैसे यहाँ पर बैटरी का नाम, सब कुछ, इंस्टॉलेशन बैटरी, कौन सा बैटरी इंस्टॉलेशन है आप लोग सिस्टम में, जैसे नेम बैटरी का, प्राइमरी और मैन्युफैक्चरिंग यहाँ पर दिखाएगा सब कुछ, ठीक है। बैटरी का जो डिजाइन कैपेसिटी है ना, ये आपको दिखे, ये आपको जो ऊपर में है ना वो नीचे भी फुल चार्ज के बाद इतना होना चाहिए, यानी बिल्कुल अगर सही तरीका से है, यानी कि जो ऊपर में है और नीचे भी सेम है दोनों, तो समझिए कि आपका बैटरी बिल्कुल सही है, आपको हंड्रेड परसेंट बैटरी सही है, ठीक है। इस तरह से आपको चेक कर सकते हैं। तो बैटरी रिपोर्ट इस तरह से आप पूरा चेक कर सकते हैं यहाँ पर पूरा डिटेल के साथ, ओके, कि आपका बैटरी बैकअप किस तरह से दे रहा है, आप कितना यूज़ किए हैं, यहाँ पर आपको देखने को आपको सारा सिस्टम में मिल जाएगा, जो आपको यहाँ पर देख पा रहे हैं, ओके। तो बैटरी रिपोर्ट आप इस तरीक़ा से चेक कर पाएंगे। अब यहाँ तक मैंने आपको बताया बैटरी को चेकअप करने के लिए, बैटरी आपने चेकअप कर लिया है, ओके। बैटरी में अगर आपको इशू आता है तो वहाँ पर परसेंटेज चेंज कर लीजिएगा, अगर चेंज नहीं करना आता है तो हमें कमेंट कीजिएगा, ओके। अब यहाँ पर आता है इसके बाद रैम। रैम क्या होता है, रैम किस तरह से आपको चेक करना है, ठीक है। रैम आपका सही वर्क कर रहा है कि नहीं वर्क कर रहा है, उसके लिए चेक करने के लिए विंडोज़ बटन क्लिक करना है, इसके बाद आर प्रेस करना है। इसके बाद यहाँ पर आपको टाइप करना है M D S C H E D dot A X E X E. चलिए मैं यहाँ पर टाइप कर लेता हूँ M D S C H E D dot E X E, okay. इस तरह से टाइप करने के बाद ओके पर यहाँ पर क्लिक कर देना है। ओके पर आप क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको लिखा जा रहा है कि check your computer for memory problems, जो मेमोरी प्रॉब्लम जो होगा ना चेकअप होगा। Restart now and check your problem, recommended save your work and close any open program before restarting. यानी कहने का मतलब कि आप जो वर्क कर रहे हैं ना, यहाँ पर वर्क कीजिए, यहाँ पर रीस्टार्ट कर सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं, आपका जो प्रॉब्लम हो, जो भी अगर काम कर रहे हैं वो सेव रहेगा आपको, ठीक है, इससे कोई प्रॉब्लम नहीं है। उसके लिए आपको रीस्टार्ट now पर क्लिक करना होगा, तो यहाँ पर रीस्टार्ट now पर क्लिक कीजिएगा।
तो मेरा जो सिस्टम है ना रीस्टार्ट होने ही वाला है, थोड़ा सा आपको वेट करना पड़ जाएगा। चलिए मैं यहाँ पर ई एक्स ई कर लेता हूँ। यहाँ पर देखिए रीस्टार्ट मेरा हो चुका है सिस्टम, ठीक है। आ, आपको यहाँ पर अगर मान लीजिए चेकअप नहीं करना है तो E X E S C जो बटन होता है ना उस पर क्लिक कीजिएगा ना, तो ऑटोमेटिक आपका फिर से स्टार्ट हो जाएगा सिस्टम, ठीक है। मैं यहाँ पर चेकअप कर लिया था इसलिए मैं यहाँ पर आपको डायरेक्टली करके दिखा दिया। यहाँ पर आपको थोड़ा सा टाइम लगता है पाँच से दस मिनट तक, ठीक है। तो इसके वजह से मैं यहाँ पर डायरेक्टली यहाँ पर ओपन करके दिखा रहा हूँ। तो यहाँ पर मेरा आप सिस्टम आप यहाँ पर देख पा रहे होंगे मेरे यहाँ पर ओपन हो रहा है।
तो यहाँ पर मेरा सिस्टम इस तरह से ओपन हो रहा है। ओके, तो थोड़ा सा वेट कर लेना होगा, जिससे ज़्यादा नहीं वेट करना है, थोड़ा सा वेट कीजिए। तब तक आप हमारे चैनल पर पहली बार आए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा इस तरह से इन्फॉर्मेशन वीडियो पाने के लिए। तो आपको वीडियो यह कैसा लगा आप हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। तो इस तरह से आप अपने सिस्टम को चेक कर सकते हैं। मेरे यहाँ पर सिस्टम सारा ओपन हो चुका है, जो भी था मैं यहाँ पर सब कुछ कंप्लीट हो चुका है। तो इस तरह से अपना सिस्टम को चेकअप कर सकते हैं, सिस्टम में क्या प्रॉब्लम आ रहा है क्या नहीं आ रहा है। तो सेकेंड हैंड सिस्टम बाय करने से पहले ये सब आप सारा डिटेल चेक करके ही सिस्टम को बाय करें, ठीक है। तो फिलहाल अभी मिलते हैं एक नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ।